यश बाबु न्यूज, कबरें सुपरपाज, यश बाबु न्यूज वारदात पे शामिल अन्य यूज को बारे में भी जांच की जा रही है जल्दी अन्य आरुप्यों को भी गिरफतार किया जाएगा उप पोलिस अधिकक्ष स्तर के अधिकारी के नेतरित्व में विशेश टीम द्वारा गहनता से जांच की जा रही है अभी उनको हमने सुरक्षा अपलब्ज करवा रखी है क्योंकि अभी वी कई अक्यूज बाहर है तो उनको हमने अभी अपनी तरफ से गाउं में तनाव को भी देखते हुए हमने गाउं में भी फोर्स टिपलाइका रखी है और सरपंच को भी सुरक्षा दिए हमारे वो यहीं लोकर कोई काम अपना प्राइवेट काम करता है तो ऐसा नहीं होने दिया जाएगा कि वो इस इंसिडेंट के कारण गामा शोड़ने पर मच्भी है और उचित सुरक्षा उनको अरड़ी दी गई है और अगर जुरूरत हो भी तो हम और दी है यह दोनों चीजे हुई ह मैक्सिमम डमेस्टिक वइलेंस और घ्रेलू और अपरांचे रिलेटीड क्राइममें ऐग थेखा गया है अगर हम रोतर जिले की भी बात करें तो यहाँ पर भी हस्बेंट वाइफ पाप बेटा मां बेन, मां बेटा इस तरह के जो क्राइम हुएं वह एक्रीज हुए है दो या तीन मर्डर हुए हैं हमारी टीम ने लगातार एफर्ट करके उन में जो भी कल्परिट्स थे उनको बड़े छोटी डूरेशन में पकड़ने का काम किया है हमारे जो भी हाटकोर क्रिमिनल्स हैं इस टैम डिस्ट्रिक के वो सारे किसी ना किसी जेल में बन है और हमारा ल हम पिछले 20 दिनों की बात करें एक जुलाई से बात करें हमने विशेश तोर पर अपने तक्रिवन 22 या 23 तो आम्जेक्ट की एफ़ायर्स करी हैं और लॉकटाउन 23 मार्स को शुरू हुआ था 23 मार्स से लेके आज 20 जुलाई तक हमने तक्रिवन 45 या 46 ऐसे क्रिमिनल्स को प किसी भी सुरत में जो क्राइम करने वाले हैं उनको क्राइम नहीं करने दिया जाएगा लेकिन अगर कोई करता भी है तो हम उनको पकड़कर उनको जुडिशल सिस्टम में अंतरगत लाकर उची सजा दिलवाने के लगातार एफट्स करने का हमारा काम है और उसमें हम लगात अपने एफट्स करें और हमारे जो भी यूनिट्स हैं जो भी हमारे थाने टीम हैं वो लगातार अपने एफट्स करें यश बाभु न्यूज खवरें सुबरफार्ट यश बाभु न्यूज